चलिए स्टूडेंट, हम लोग question नंबर दो को सॉल्व करते हैं। देखिए question नंबर दो में क्या बात कही जा रही है। उदाहरण एक में दी गई समस्याओं को हल कीजिए। जो हमारा उदाहरण एक है, उदाहरण एक में जो समस्या दी गई है मैं उसे हल करना है, ठीक है। तो उदाहरण एक की पहली समस्या ए है और दूसरी समस्या हमें ए दी गई है। इन समस्याओं को हमें हल करना है। तो चलिए हम लोग हल करते हैं। आप लोग question को पढ़िए, इसमें क्या कहा जा रहा है। निम्न स्थितियों को गणितीय रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक है। गणितीय रूप में व्यक्त करेंगे, उसके बाद हमें इसको हल भी करना है। तो चलिए हम लोग हल कर लेते हैं। देखिए क्या कहा जा रहा है। जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं, ठीक है। जॉन है, जीवंती है। जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर के 45 कंचे हैं। दोनों पांच पांच कंचे खो देते। चलिए इतनी बात लिख लेते हैं। दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास पांच कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। हम जानना चाहेंगे कि आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे। तो चलिए मान लेते हैं। माना जॉन के पास कंचों की संख्या बराबर x। अब स्टूडेंट जॉन के पास x कंचा है और कुल कंचे 45 थे, तो 45 में से x तो निकल गया। अब जो भी बचा होगा वो जीवंती के पास होगा, तो 45 माइनस एक्स कंचे जीवंती के पास होंगे। लिखिए, जीवंती के पास कंचों की संख्या बराबर 45 माइनस एक्स। चलिए अब आगे देखिए, दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं। चलिए दोनों क्या कर रहे हैं, पांच पांच कंचे खो देते। लिखिए पांच पांच कंचे खोने के बाद अब भाई इन्होंने पांच कंचा खोया तो इनके पास कितने कंचे बचे। लिखिए जॉन के पास बचे कंचों की संख्या के पास, जॉन के पास बचे कंचों की संख्या, कंचों की संख्या। तो स्टूडेंट स्टार्टिंग में कितना था, x था। x में से पांच निकलने का मतलब क्या बचा, x minus five. तो इसी तरीके से जीवंती के पास पांच कंचे खोने के बाद कितने बचे, लिखिए जीवंती के पास बचे कंचों की संख्या अब भाई इनके पास कितना था, फोर्टी फाइव माइनस एक्स था। अब इन्होंने पाँच क्या कर दिया, खो दिया। तो पाँच खोने के बाद कितना बचा, देखिए पैंतालीस माइनस एक्स माइनस पाँच, और आप पैंतालीस में से पाँच घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, चालीस माइनस एक्स। इतने कंचे बचे। अब देखिए आगे क्या बात कही जा रही है, अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। तो लिखिए कंचों की संख्या का गुणनफल, कंचों की संख्या का गुणनफल कितना है, 124 है। और यहां से देखिए कंचों की संख्या का गुणनफल क्या हो जाएगा, x minus पाँच गुणे में चालीस माइनस एक्स। भाई यही तो बचे हुए कंचे हैं, इनको इनको जब हम मल्टीप्लाई करें तो किसके बराबर आ रहा है, 124 के। तो इसको 124 के बराबर दिखाइए। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। x को 40 से मल्टीप्लाई करिए तो 40x आ गया, प्लस x को हमने माइनस एक्स से मल्टीप्लाई किया तो प्लस माइनस का मल्टीप्लिकेशन माइनस होता है, x को हमने x से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास एक्स स्क्वायर आ गया। चलिए माइनस पाँच को चालीस से गुणा करना तो माइनस पाँच गुणे चालीस करेंगे तो हमारे पास माइनस दो सौ हो जाएगा। माइनस पाँच को हमने माइनस एक्स से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास कितना हो जाएगा, plus five x is equal to एक सौ चौबीस। तो ये आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ से देखिए माइनस एक्स स्क्वायर प्लस चालीस एक्स प्लस पाँच एक्स, तो हमारे पास कितना हो गया, चालीस पाँच पैंतालीस एक्स, ए है माइनस दो सौ। इस एक सौ चौबीस को आप इस तरफ लेकर के आइए तो हमारे पास हो गया माइनस एक सौ चौबीस बराबर हो गया जीरो के, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस पैंतालीस एक्स माइनस दो सौ है माइनस एक सौ चौबीस, माइनस दो सौ में माइनस एक सौ चौबीस, इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, माइनस दो सौ माइनस एक सौ चौबीस, हमारे पास माइनस तीन सौ चौबीस हो जाएगा, बराबर हो गया जीरो के। चलिए हम माइनस कॉमन कर लेते हैं। तो माइनस हमने कॉमन करके इधर भेजा, या फिर आप माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए दोनों तरफ, जैसे समझ सको। तो एक्स स्क्वायर माइनस पैंतालीस एक्स प्लस तीन सौ चौबीस इज इक्वल टू कितना आ गया, जीरो आ गया। चलिए अब हम लोग इसको ब्रेक करते हैं और हमें क्या चाहिए, माइनस पैंतालीस एक्स चाहिए। तो चलिए तीन सौ चौबीस को हम लोग तीन सौ चौबीस का गुणनखंड कर लेते हैं। गुणनखंड करना आप लोगों को आता ही होगा। चलिए करते हैं इसको। दो से काटिए तो दो एक के दो, एक तीन, ये हो गया कितना, बारह, दो छंग बारह, दो दूनी चार।
आगे देखिए दो से काटिए, दो अटे सोलह, दो एक के दो, फिर किससे कटेगा? तीन से, तो तीन दूनी छः, दो आठ, तीन सते इक्कीस, फिर कटेगा तीन से तो तीन नौ सत्ताईस, आगे किससे कटेगा? तीन से, तो तीन से हमने काटा, फिर किससे कटेगा? तीन से। अब आप सेट कर लीजिए, हमें क्या चाहिए? माइनस पैंतालीस चाहिए, इसको कुछ इस तरीके से सेट करना है। तो दो दूनी चार, तीन बारह, अगर हम बारह तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, नहीं बन रहा है। तो देखिए स्टूडेंट, अगर हम करें दो दूनी चार तिया बारह तियाई छत्तीस, हमें यहाँ पे प्लस तीन सौ चौबीस चाहिए, ठीक है। हमारे पास कितना है? तीन सौ चौबीस, तो हमारे पास आ गया छत्तीस को नौ से हमने मल्टीप्लाई करना है, तो छत्तीस को जब हम नौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, छत्तीस में नौ जोड़ेंगे तो पैंतालीस आ जा रहा है, ठीक है। लेकिन हमें माइनस पैंतालीस चाहिए, तो अगर हम इसको माइनस छत्तीस कर दें, इसको माइनस नाइन कर दें, तो माइनस छत्तीस को माइनस नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास प्लस तीन सौ चौबीस आ जाएगा। और यहाँ पर अगर हम लिख दें माइनस छत्तीस एक्स माइनस नौ एक्स, तो माइनस छत्तीस माइनस नौ एक्स कितना हो जाएगा? माइनस पैंतालीस एक्स। अब यहाँ पर ये जो हमारा माइनस पैंतालीस एक्स है, इस माइनस यहाँ पर देखिए माइनस पैंतालीस एक्स के स्थान पर क्या रख सकते हैं? माइनस छत्तीस एक्स माइनस नौ एक्स, ये रख के आप इसको हल कर लीजिए। एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस एक्स माइनस नौ एक्स और प्लस तीन सौ चौबीस is equal to zero. चलिए देखिए एक्स कॉमन कर सकते हैं, एक्स हमने कॉमन किया तो यहाँ पर बचा क्या? एक्स माइनस छत्तीस बचा। यहाँ पर देखिए हमने माइनस नाइन कॉमन किया तो यहाँ पर क्या बचा? एक्स माइनस नौ त्रिक सत्ताईस, पाँच बत्तीस, चौवन हो गया, नौ छक्के चौवन इज इक्वल टू जीरो. तो हमारे पास कितना आ गया? चलिए आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ पर आया एक्स, चलिए लिख लेते हैं एक बार, एक्स एक्स माइनस छत्तीस माइनस नाइन एक्स माइनस छत्तीस इज इक्वल टू जीरो. ठीक है, सॉल्व करते हैं इसको। एक्स माइनस छत्तीस यहाँ पर है, एक्स माइनस छत्तीस यहाँ पर है, तो हमने क्या किया, एक्स माइनस छत्तीस को कॉमन कर लिया, तो बचा क्या, x minus nine is equal to zero को लिखिए, यदि यदि एक्स माइनस छत्तीस बराबर जीरो है तो एक्स बराबर हमारे पास छत्तीस आ जाएगा, और अगर हमारा एक्स माइनस नाइन बराबर जीरो है तो एक्स बराबर नाइन आ गया। तो एक्स का मान स्टूडेंट हमारे पास क्या आ गया है, थर्टी सिक्स, और x is equal to nine आ गया। देखिए अब अगर यहाँ पर x is equal to हम मान लीजिए छत्तीस लेके चल रहे हैं, चलिए लिखिए x बराबर छत्तीस पर। अब हमें तो पता है नहीं किसके पास ज़्यादा कंचे हैं, ठीक है, तो एक बार में x is equal to छत्तीस लेंगे, तो जॉन के पास कितने कंचे थे आरंभ में? तो हम एक्स बराबर छत्तीस लेंगे, छत्तीस। तो जीवंती के पास कितने बचेंगे, रहेंगे? भाई छत्तीस जॉन के पास होगा, जीवंती के पास। तो पैंतालीस माइनस एक्स करिए और एक्स के स्थान पर छत्तीस रखिए। तो जीवंती के पास कितने कंचे? नौ। छत्तीस व नौ। फिर यदि हम लोग एक्स बराबर नौ रख दें यहाँ पर देखिए तो स्टार्टिंग में जॉन के पास कितने कंचे थे? नौ। तो जीवंती के पास कितने हो जाएंगे? यहाँ पर क्या रखना, पैंतालीस माइनस नौ बराबर हमारे पास कितना गया, छत्तीस। तो नौ व छत्तीस। तो जॉन के पास अगर नौ कंचे रहे होंगे तो जीवन की जीवंती के पास छत्तीस थे। अगर जॉन के पास छत्तीस रहे होंगे तो जीवंती के पास नौ है, ठीक है। तो लिख दीजिए अतः उनके पास छत्तीस व नौ कंचे थे, या फिर नौ व छत्तीस कंचे थे, ठीक है। कोई कंफर्म तो है नहीं किसके पास ज़्यादा थे किसके पास कम थे, तो ये दोनों ही हमारा आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग इसके सेकंड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं स्टूडेंट इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो आप लोग इसके सेकंड नंबर को ध्यान से देखिए, इसमें क्या बात कही जा रही है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग पढ़िए। इसमें कहा जा रहा है एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है। प्रत्येक खिलौने का मूल्य पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। किसी एक दिन कुल निर्माण लागत रुपया सात सौ पचास थी। हम उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहेंगे, वो जो विशेष दिन था, ठीक है। चलिए, एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है, कितने खिलौने निर्मित करता है पता नहीं है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं, माना निर्मित किए गए खिलौनों की संख्या खिलौनों की संख्या बराबर है एक्स। तो हमने माना कि एक्स खिलौने निर्मित किए गए, ठीक है। प्रत्येक खिलौने का मूल्य पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त होता है। तो चलिए हम लोग प्रत्येक खिलौने का मूल्य निकाल लेते हैं। लिखिए प्रत्येक खिलौने का मूल्य। अब बताइए प्रत्येक खिलौने का मूल्य क्या हो जाएगा? भाई जब हम पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाते हैं तो एक दिन में निर्माण किए गए जो खिलौने की संख्या है एक दिन में निर्मित किए गए जो खिलौने की संख्या उसको हमने x माना है, तो जब पचपन में से x घटा देंगे तो हमें एक दिन में कितने खिलौने, भाई पचपन में से x घटा देंगे तो प्रत्येक खिलौने का मूल्य क्या है वो हमें मिल जा रहा है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। किसी एक दिन कुल निर्माण लागत रुपया सात सौ पचास थी। अब कुल निर्माण लागत कितना दिया स्टूडेंट? कुल निर्माण लागत है सात सौ पचास। अब आप लोग सोच करके देखिए, एक दिन में एक्स खिलौने निर्मित किए गए और एक खिलौने की कीमत पचपन माइनस एक्स रुपए है। तो जब हम एक्स को पचपन माइनस एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कुल निर्माण लागत पता चल जाएगी। भाई एक खिलौने का जो मूल्य इतना है और इतने खिलौने बने हैं, तो मल्टीप्लाई करिए, कितना आ रहा है सात सौ पचास। सॉल्व कर लेते हैं इसको। x को हमने पचपन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास कितना आ गया पचपन x minus x square is equal to सात सौ पचास। चलिए माइनस एक्स स्क्वायर माइनस पचपन एक्स, इस सात सौ पचास को इधर लेकर के आइए, ठीक है, तो कितना हो जाएगा माइनस सात सौ पचास is equal to zero. Minus common करिए या फिर दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो हमारे पास क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस पचपन एक्स प्लस सात सौ पचास is equal to zero. अब यहाँ पर ये जो सात सौ पचास है इसको ब्रेक करिए और हमें ब्रेक करने के बाद क्या चाहिए माइनस पचपन एक्स। तो हमारे पास है सात सौ पचास, अगर हम माइनस पच्चीस गुणे माइनस तीस कर दें, भाई पच्चीस शून्य शून्य, पच्चीस तिया पचहत्तर, माइनस माइनस का गुणा प्लस, हमारे पास सात सौ पचास आ गया। और इसको लिख दें माइनस पच्चीस एक्स माइनस तीस एक्स, तो हमारे पास कितना हो जाएगा देखिए तीस बीस पचास पाँच पचपन, तो माइनस पचपन एक्स हो गया। ये जो माइनस पचपन एक्स है इसके स्थान पर हम लोग यही राइट कर देंगे, तो लिख दीजिए एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस एक्स माइनस तीस एक्स प्लस सात सौ पचास is equal to zero. Solve करते हैं इसको। एक्स देखिए हम कॉमन कर सकते हैं, तो हमने एक्स कॉमन किया तो एक्स माइनस पच्चीस, और यहाँ से हमने माइनस तीस कॉमन किया तो बचा क्या एक्स माइनस, देखिए माइनस तीस दूनी साठ, पंद्रह पचहत्तर हो गया एक सौ पचास, तीस पंचे डेढ़ सौ। एक्स माइनस पच्चीस यहाँ पर, एक्स माइनस पच्चीस यहाँ पर है, तो हमने एक्स माइनस पच्चीस को कर लिया कॉमन, तो यहाँ पर क्या बचा एक्स माइनस तीस इज इक्वल टू जीरो. तो स्टूडेंट यदि एक्स माइनस पच्चीस हमारा क्या है, ज़ीरो है, बराबर के जी एक्स माइनस पच्चीस बराबर ज़ीरो, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा पच्चीस। और यदि एक्स माइनस तीस बराबर ज़ीरो है तो एक्स बराबर आ गया तीस, ठीक है। अब यहाँ पर एक दिन में निर्मित किए गए खिलौनों की संख्या, जब हम x बराबर पच्चीस ले लेंगे तो एक दिन में निर्मित किए गए खिलौने की संख्या कितनी आ जाएगी, पच्चीस। और खिलौने की कीमत क्या आ जाएगी, पच्चीस लेने पर बात कर रहे हैं, ठीक है। X बराबर हमने पच्चीस लिया तो पचपन माइनस पच्चीस कर दीजिए और एक खिलौने की कीमत कितनी आ गई, तीस रुपये। चलिए जब हम लोग x बराबर तीस ले लेंगे तो देखिए एक दिन में निर्मित किए गए जो खिलौने हैं उनकी संख्या क्या आ जाएगी, तीस। और खिलौने की कीमत क्या आ जाएगी, देखिए पचपन माइनस तीस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगी पच्चीस। यही हमारा आंसर हो गया। लिखिए, अतः उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या स्टूडेंट पच्चीस, अगर या तो पच्चीस रहा होगा या तो तीस, ठीक है, पच्चीस व तीस। खिलौनों की संख्या पच्चीस अथवा तीस थी, ठीक है। तो इस तरीके से स्टूडेंट ये जो हमारा question नंबर दो था हमने इसको सॉल्व कर लिया।